चैन भी मेरा दर्द भी मेरी आशिकी अब तुम ही
कि थोड़ा थोड़ा प्यार हुआ तुमसे, कि थोड़ा इकरार हुआ तुमसे, कि थोड़ा थोड़ा प्यार हुआ तुमसे।
तो hello guys, welcome to my YouTube channel. तो गाइस आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि गाइस आपको जिस तरीके का ट्रेंडिंग lyrics status video कैसे बना सकते हो। तो गाइस इस वीडियो को बनाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ने वाली है जिसका नाम है Alight Motion। तो गाइस आपको Alight Motion ऐप को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के लिए सबको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे जाना है, आपको वहाँ पे मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, तो आप वहाँ से जाके ज्वाइन कर लेना। और ज्वाइन करने के बाद गाइस आप वहाँ से जाके Alight Motion ऐप को आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद ही सबको करने के यहाँ पे अपना Alight Motion ऐप को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे मैं गाइस अपना Alight Motion ऐप को ओपन कर ले रहा हूँ। तो जैसा गाइस देख सकते हो यहाँ पे मैंने अपना Alight Motion ऐप को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद ही सबको करने के सबसे पहले इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको चले आना है। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे जाने के बाद गाइस आपको वहाँ पे ये वाले सॉन्ग का बीट मार्क लिंक पर सेट आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, तो आपको वहाँ से इसको इंपुट कर लेना है। इंपुट करने के बाद ही आपको करने के सिंपली आपको यहाँ पे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको एक वीडियो का लिंक मिलेगा, तो आपको वहाँ से आके डाउनलोड कर लेना है। अगर डाउनलोड करने में कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और डाउनलोड करने के बाद ही सबको प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया पे जाना है। और मीडिया पे जाने के बाद गाइस आपने जहाँ पे भी अपना डाउनलोड करके रखा हो आपको वहाँ से आके इस वाले वीडियो को अपना सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद ही सबको करने के इस वीडियो के ऊपर अपना क्लिक करना और इसके ऑडियो के ऑप्शन पे जाके इसका ऑडियो आपको यहाँ पे म्यूट कर देना है। और म्यूट करने के बाद ही सबको करना है क्या है, इस थ्री डॉट पे क्लिक करके आपको यहाँ पे इसको आपको फुल स्क्रीन पे इसको ऐड कर लेना है। तो इसको इस तरीके से फिल कंपोजिशन एरिया का ऑप्शन मिलेगा, तो उसके ऊपर अपना क्लिक करके आपको यहाँ पे फुल स्क्रीन पे ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद ही सबको करने के सिंपली आपको यहाँ पे फर्स्ट बीट पे आ जाना है और यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके मीडिया पे जाना है और यहाँ से आपको अपनी पिक को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आप जो भी अपनी पिक सिलेक्ट करना चाहें तो इस तरीके से पिक को आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद इस आपको इस थ्री डॉट पे क्लिक करना है और इसको आपको फिल कंपोजिशन एरिया पे क्लिक करके आपको फुल स्क्रीन पे ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद ही सबको इस एरो के ऊपर क्लिक कर देना है और इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसका एक्स्ट्रा भाग आपको कट कर देना है। कट करने के बाद ही सबको फिर से प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया पे जाना है और यहाँ पे अपनी नेक्स्ट इमेज को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद ही सबको इस थ्री डॉट पे क्लिक करना और इसको फुल स्क्रीन पे आपको ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद इस आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करके इसका आपको एक्स्ट्रा भाग कट कर देना है और कट करने के बाद ही सबको फिर से प्लस पे क्लिक करना है और मीडिया पे जाके अपनी पिक को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे गाइस जितनी भी आप पिक अपनी सिलेक्ट करना चाहें तो इसी तरीके से आपको अपनी पिक के ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करके आपको पिक को अपनी सिलेक्ट कर लेना है। तो इस तरीके से अपना कोई भी पिक अपना सिलेक्ट कर लेना। तो यहाँ पे मैं गाइस अपनी सभी पिक को आपको यहाँ पे जल्दी से ऐड करके आपको मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो जैसा गाइस दे सकते हो यहाँ पे मैंने अपनी सभी पिक को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद गाइस आपको करने के इन सभी पिक पे आपको इफ़ेक्ट को ऐड करना है। इफ़ेक्ट ऐड करने के लिए आपको करने के है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको चले जाना है और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे जाने के बाद गाइस आपको वहाँ पे ये वाला shake effect प्रीसेट फाइल का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, तो आपको वहाँ से इंपोर्ट कर लेना है। और इंपोर्ट करने के बाद ही सबको करना क्या है, इस फर्स्ट वाली पिक के ऊपर अपना क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद ही सबको इफेक्ट पे जाना है। इफेक्ट पे जाने के बाद ही सबको थ्री डॉट पे क्लिक करके आपको कॉपी इफेक्ट कर लेना है। कॉपी इफेक्ट करने के बाद ही सबको यहाँ से हो जाना है बैक। बैक होने के बाद ही आपको यहाँ पे अपना प्रोजेक्ट फाइल को ओपन कर लेना है। जो प्रोजेक्ट फाइल आपने क्रिएट किया था तो उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ही आपको करने क्या है, सिंपली आपको यहाँ तो यहाँ पे गाइस आपको यहाँ पे अपनी फर्स्ट पिक पे आ जाना है। तो यहाँ पे अपनी पहली पिक के ऊपर क्लिक करना है, देन आपको इफेक्ट पे जाना है। इफेक्ट पे जाने के बाद ही सबको थ्री डॉट पे क्लिक करके इसको आपको पेस्ट इफेक्ट कर देना है। पेस्ट इफेक्ट करने के बाद ही आपको यहाँ पे अपनी एक पिक छोड़ देना है और एक पिक छोड़ने के बाद ही आपको नेक्स्ट पिक पे क्लिक करना है और फिर से इफेक्ट पे जाना है। देन आपको थ्री डॉट पे क्लिक करके पेस्ट इफेक्ट कर देना है। पेस्ट इफेक्ट करने के बाद इस आपको अब यहाँ पे आपको अपनी दो पिक को छोड़ देना है और दो पिक छोड़ने के बाद इस आपको अगली पिक पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस आपको इफेक्ट पे जाना है और थ्री डॉट पे क्लिक करके पेस्ट इफेक्ट कर देना है। पेस्ट इफेक्ट करने के बाद इस आपको फिर से आपको यहाँ पे अपनी दो पिक छोड़ देना है और दो पिक छोड़ने के बाद इस आपको यहाँ पे अपनी नेक्स्ट पिक पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद ही आपको इफेक्ट पे क्लिक कर देना है। देन आपको इफेक्ट पे आना है और यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे क्लिक करके पेस्ट इफेक्ट कर देना है। पेस्ट इफेक्ट करने के बाद ही सबको फिर से अपनी दो पिक छोड़ देना है और यहाँ पे अगली पिक पे क्लिक करके इफेक्ट पे जाना है और यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करके आपको यहाँ पे पेस्ट इफेक्ट कर देना है। पेस्ट इफेक्ट करने के बाद इस आपको फिर से अपनी दो पिक छोड़ देना है और यहाँ पे नेक्स्ट पिक पे क्लिक करके इफेक्ट पे जाके आपको यहाँ पे ये एक नंबर वाले इफेक्ट को आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे गाइस देख सकते हो मैंने एक नंबर का इफेक्ट इन सभी पिक पे ऐड कर दिया है। ऐड करने के बाद ही सबको फिर से यहाँ से हो जाना है बैक, और बैक होने के बाद गाइस आपको यहाँ पे अपने Shake effect Presset फ़ाइल पे जाना है और यहाँ पे दूसरे नंबर की पिक पे क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद ही सबको इफेक्ट पे जाना है और इफेक्ट पे जाने के बाद ही सबको थ्री डॉट पे क्लिक करके कॉपी इफेक्ट कर लेना है। कॉपी इफेक्ट करने के बाद ही सबको यहाँ से हो जाना है बैक। बैक होने के बाद ही सबको यहाँ पे अपना प्रोजेक्ट फाइल को ओपन कर लेना है। जो प्रोजेक्ट फाइल आपने क्रिएट किया था तो आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ही सबको करने के आपको यहाँ पे आगे की ओर आ जाना है और जिस पिक पे आपका इफेक्ट ऐड नहीं है उस पिक के ऊपर अपना क्लिक करके आपको इफेक्ट के ऑप्शन पे जाना है। और इफेक्ट के ऑप्शन पे जाने के बाद ही आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करके आपको यहाँ पे पेस्ट इफेक्ट कर देना है। तो यहाँ पे गाइस इसी तरीके से अपनी उन सभी पिक पे अपना क्लिक करना है जिस पिक पे आपका इफेक्ट ऐड नहीं है, और इफेक्ट इस तरीके से इफेक्ट पे जाके आपको यहाँ पे पेस्ट इफेक्ट कर देना है। तो यहाँ पे गाइस देख सकते हो मैं कुछ इस तरीके से इन सभी पिक पे ये इफेक्ट को ऐड कर दे रहा हूँ। तो आपको भी इसी तरीके से अपनी सभी पिक पे इफेक्ट को ऐड कर देना है। तो यहाँ पे गाइस देख सकते हो मैंने अपनी सभी पिक पे इफेक्ट को ऐड कर दिया है। तो ऐड करने के बाद ही सबको करने के आपको सिंपली वहाँ पे आ जाना है जहाँ से आपकी अपनी पिक ऐड की है। तो आपको वहाँ पे सिंपली चले आना है। तो इस तरीके से आपको वहाँ पे आ जाना है और आने के बाद ही सबको करने के सिंपली आपको यहाँ पे इस तरीके से प्लस पे क्लिक करना है और मीडिया पे जाना, और मीडिया पे जाने के बाद ही आपको यहाँ पे अपने जहाँ पे ये शैडो PNG डाउनलोड करके रखा हो आपको वहाँ पे चले आना है। और जाने के बाद ही आपको वहाँ से जाके शैडो PNG को इस तरीके से सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद ही आपको मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना है और यहाँ पे इसको इस तरीके से नीचे को और आपको लेके आना है और इस थर्ड ऑप्शन पे क्लिक करके इसको इस तरीके से जूम कर देना है। जूम करने के बाद ही आपको इस फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इस तरीके से आपको अच्छे से ऐड कर लेना है और ऐड करने के बाद ही आपको यहाँ से हो जाना है बैक, और बैक होने के बाद ही आपको शैडो पेन के ऊपर क्लिक करके इसको आपको यहाँ पे इसकी लेंथ को लास्ट तक ले जाना है और लास्ट तक ले जाने के बाद ही सबको फिर से वहाँ पे आ जाना है जहाँ से आपने पिक ऐड की है। आपको वहाँ पे आने के बाद ही सबको प्लस पे क्लिक करना है और मीडिया पे जाना है और मीडिया पे जाने के बाद ही सबको फिर से अपने जहाँ पे ये भी पार्टिकल आपने टेम्पलेट को डाउनलोड करके रखा हो आपको वहाँ पे आ जाना है और वहाँ पे जाने के बाद ही सबको उस टेम्पलेट को इस तरीके से अपना सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद ही सबको करना है उस टेम्पलेट के ऊपर क्लिक करना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना और आपको इसको फिल कंपोजिशन एरिया पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद ही सबको सबसे पहले इसके ऑडियो ऑप्शन पे जाना है और इसका ऑडियो आपको म्यूट कर देना है। ऑडियो म्यूट करने के बाद ही सबको ब्लेंडिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पे लाइटिंग पे चले जाना है और यहाँ पे स्क्रीन का ऑप्शन मिलेगा तो स्क्रीन के ऊपर क्लिक कर देना है। और स्क्रीन के ऊपर क्लिक करने के बाद ही सबको यहाँ पे लास्ट पे आ जाना है, जहाँ तक आपकी ऑडियो की लेंथ है आपको वहाँ तक इस टेम्पलेट की लेंथ को रखना है और एक्स्ट्रा को आपको इस तरीके से कट कर देना है। कट करने के बाद गाइस देख सकते हो वीडियो कंप्लीट ही तैयार हो गया है। तो यहाँ पे गाइस इस वीडियो को सेव करने के लिए आपको करना क्या है, इस वाले एरो के ऊपर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद ही आपको करना क्या है, सिंपली आपको यहाँ पे यहाँ पे आपको नीचे को और एक्सपोर्ट का ऑप्शन मिल रहा है तो एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे गाइस आप एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करोगे तो आपका वीडियो एक्सपोर्ट होने लगेगा। तो जैसे ये लाइन पूरी हो जाएगी तो गाइस आपका वीडियो बनने के लिए सेव करने के लिए ऑप्शन मिलेगा, तो सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव के ऊपर क्लिक करोगे तो आपका वीडियो बन के गैलरी पे सेव हो जाएगा।